नया नियम जो लागू होने जा रहा है, उस बिल का जो नाम है, जो बिल केंद्र सरकार के द्वारा लोकसभा में जो पेश किया जाएगा वो है बाल विवाह निषेध संशोधन विधेयक 2021। अभी चर्चा में है, आप न्यूज में सुने होंगे, न्यूज़पेपर में पढ़े होंगे कि लड़की का जो शादी है वो अभी वर्तमान एज जो है, उम्र है, वो 18 वर्ष है और उसको अब बढ़ा के अब कर दिया जाएगा 21 वर्ष। और इसमें सब सभी व्यक्ति का एक अपना अलग अलग तर्क है। सभी जो है अभी देखें आपका विचार कुछ और है, और लोग हैं उनका कुछ विचार अलग हो सकता है। और आपका क्या विचार है, क्या सुझाव है, वो आप comment करके बता सकते हैं। हम आपको ये बताएंगे कि ये जो कानून लागू होगा तो इसमें छह जो अन्य कानून है उसमें भी बदलाव करना होगा। कौन कौन सा कानून है, से क्या बदलाव होगा, क्यों ऐसा सरकार के द्वारा कदम उठाया गया, सभी बातों को समझने का प्रयास करेंगे। और जो सवाल डिस्कस करने वाले हैं कि केंद्र सरकार लड़की की शादी का उम्र बढ़ाने वाला प्रस्ताव क्यों लाया, इसके पीछे क्या कारण है। देखें अभी वर्तमान में क्या होता है कि अब अभी देखते हैं समाज में, अभी आप देखें अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं या जो भी अगर कोई शहर से भी बिलोंग करते हैं, तो लड़की अगर 16 की हो जाती है तो बहुत लोगों की मानसिकता होती है कि अब लड़की की उम्र 16 वर्ष की हो गई है, अब इसके लिए लड़का जो है देखना, यानी उसका शादी करने का जो सपना है वो परिवार के लोग शुरू कर देते हैं। मतलब उनके एजुकेशन के बारे में नहीं सोचते हैं, उसके फ्यूचर के बारे में नहीं सोचते हैं, वो अपने बेटे के लिए सोचते हैं, बेटी के लिए नहीं। तो ये सबसे बड़ा उस माता पिता सबसे बड़ा उस माता पिता को जो है बदलाव लाना होगा। जब तक वो बदलेंगे नहीं तब तक समाज बदलेगा नहीं, ये तो सबसे पहली बात है। आज भी आप अपने ग्रामीण क्षेत्र में देखे होंगे कि शिक्षा की कमी के कारण ही बाल विवाह जो है वो किया जा रहा है। अभी बहुत जगह आपको देखने को मिलेगा, लेकिन पहले 18 होने के बावजूद भी लड़की की जो है 14 में 15 में आप देखें कि शादी करके जो है, इसलिए कि उनकी मानसिकता यही है कि उनके घर में बेटी है और उसका जो है उनको अब शादी करना ही है, इस परिवार से उनको विदा करना है। तो अभी अगर ये 21 हो जाता है तो क्या ये मानसिकता बदलेगा या नहीं बदलेगा, ये तो आप उसमें अपनी राय comment के माध्यम से दे सकते हैं। इसलिए सरकार का ये कदम है, ये एक तरह से अच्छा कदम है। क्यों अच्छा है और हो सकता है इसलिए अगर देखो जो भी एक्सपर्ट है, जो एक्सपर्ट हैं और जो कुछ अपना सेंस है, एक्सपर्ट का भी जितने भी हैं, जितने लोगों का लोगों का कहना है, उस हिसाब से ये कहना है कि 21 में 21 में क्या होगा, कम से कम एक तो लड़की जो है वो मैच्योर हो जाएगी, दूसरा, आप ऐसा बहुत सारा केस देखने को मिलता था कि लड़की का किसी कारणवश जो है बाल विवाह कर दिया गया, कम उम्र में शादी कर दिया गया, कम उम्र में बच्चे होने के कारण जो है उनकी माँ की बच्चे होने के कारण माँ की मृत्यु हो जाती थी। तो ऐसा भी बहुत सारा इवेंट जो है आपको देखने को मिला ही होगा। तो इसके चलते ये नियम लाया गया कि कम से कम अगर जो लड़की पढ़ना चाहती है वो 21 साल के एज में अपने पैरों पे खड़ा हो पाएगी और उसके बाद जो है वो अपना शादी का फैसला करेगी। अभी ये वर्तमान में होता है, वर्तमान में अभी 18 है और 18 में और 18 में क्या होता है कि परिवार के लोग, ठीक है, बहुत जो पढ़े लिखे लोग हैं फिर भी वो गलती करते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं करते हैं। पढ़े लोग लोग लिखे जो लोग हैं और वो देखें कि 18 की अगर हो गई अब तो इसका शादी का उम्र हो गया, अब इसके लिए लड़का देखना शुरू कर देंगे। मतलब वो ये नहीं सोचते हैं कि जिस तरह से आप अपने लड़के के बारे में सोचते हैं कि आपका लड़का पढ़े लिखे और अपनी जिम्मेदारी है ना, अपने और अपने परिवार की जिम्मेदारी उठाए, आप उसी तरीके से अगर लड़की के लिए भी सोचेंगे कि ये लड़की जो है ये पढ़ी पढ़ अगर मान लेते हैं पढ़ती है लिखती है और अपने परिवार की जिम्मेदारी उठाती है तो कितना बड़ा फर्क है। अभी आप देखें कि ऐसा नहीं है कि लड़की, आप अभी जो लड़की पढ़ी लिखी है आप देख सकते हैं, एक राज्य की मुख्यमंत्री भी है, केंद्र में मंत्री भी है और आ, बहुत सारे ऐसे जो अच्छे पोस्ट पे भी लड़की है जो कि काफी बेहतर काम कर रही है, मिलेगा। तो इसलिए कि उनके पिता के द्वारा उनको एक बेहतर शिक्षा दिया गया, ना कि उनका एक शादी का फैसला लिया गया। तो ये बिल्कुल सही है, शादी अपने जगह एक अपना जो है वो भी सही है, ऐसा नहीं है, लेकिन सबसे बड़ा चीज है कि बाल विवाह जो है वो रुकना चाहिए। लड़की अपने पैरों पे अगर खड़ी होगी और फिर शादी करती है तो दहेज वाला जो ये परंपरा चलता आया है इसमें जो है भारी कमी आएगी। इसलिए कि कानून तो अभी भी है, कानून दहेज के लिए भी अभी नियम लागू है, सख्त नियम है, लेकिन फिर भी आप ऐसा देख सकते हैं कि दहेज का कोई सिस्टम जो है वो बंद नहीं हुआ है। लोग अपने पोजीशन पे रहते हैं और उसका वो नाजायज फायदा उठाते हैं। तो ये सब है जो कि समाज में धीरे धीरे बदलाव, सरकार का एक कदम है। मान लेते हैं सरकार के द्वारा एक ये नियम लाया गया, तो ये सरकार के नियम लाने से क्या लगता है कि बदलाव हो जाएगा? लगता है कि बदलाव हो जाएगा। बदलाव लाने के लिए लोगों में भी परिवर्तन चाहिए। हाँ, ये आप देखने को जरूर हो सकता है कि पहले 18 अगर वर्ष था तो लोग 16 के बाद सोचते नहीं अब इसका शादी करना है, अब 21 अगर यहाँ पे कर दिया जाएगा तो लोग 18 के बाद ही अब ऐसा सोचेंगे। तो ये परिवर्तन जो है एक देखने को मिले और लोग इसको समझे, इस नियम को समझे, इस कानून को Follow करें। और अभी आपको पता है कि ये लोकसभा में जो है सरकार के द्वारा जो है ये प्रस्ताव रखा जाएगा। उसके बाद आपको पता है फिर लोकसभा है, राज्यसभा है, ये सबसे सारा बिल पास होने के बाद ये नियम लागू जो है वो किया जाएगा। अभी अगर ये नियम लागू होता है तो यहाँ पे ये जो छह आप कानून देख रहे हैं इसमें भी परिवर्तन करना होगा, इसलिए कि सबसे बड़ा जो बाल विवाह अधिनियम 2006 है, 2006 में जो भी परिवर्तन किया गया था वो हम आपको डिटेल से जरूर बताने का प्रयास करेंगे। इसलिए कि आप जो ईयर देख रहे हैं मतलब उसके बाद यानी जो संशोधन होता है ना, तो यानी बाल विवाह अधिनियम में जो भी इससे संबंधित नियम पहले क्या थे और अभी वर्तमान में अब आगे क्या आएंगे, वो भी एक स्पेशल टॉपिक को लेकर हम आपको बताने का प्रयास करेंगे, ताकि आप उसको अच्छे से समझें, जानें क्या है हमारा देश का कानून, क्या है हमारा देश का नियम। तो इसमें एक संशोधन होगा। दूसरा है कि भारतीय ईसाई विवाह अधिनियम जो 1872 है, हर धर्म के लिए अपना एक जो विवाह से संबंधित कानून है वो अलग-अलग है, तो उसमें भी परिवर्तन करना होगा। देखिए, जब उम्र डिसाइड किया जाएगा तो सिर्फ एक धर्म का होगा नहीं, वो सभी धर्म के लिए होगा, और सभी धर्म के लिए होगा तो सभी धर्म का जब नियम अलग-अलग है, विवाह अधिनियम अलग-अलग है, तो सभी जगह संशोधन भी करना होगा। तो यानी भारतीय ईसाई विवाह अधिनियम में भी संशोधन होगा। मुस्लिम पर्सनल लॉ जो शरीयत अधिनियम 1937 है उसमें भी संशोधन करना होगा। उसके बाद जो विशेष विवाह अधिनियम 1954 है इसमें भी ये संशोधन होगा। यानी ये संशोधन तो हर जगह करना होगा, जो एज संबंधित अगर संशोधन हो रहा है तो वो हर जगह होगा। उसके अलावा हिंदू विवाह अधिनियम 1955 है, उसमें भी ये संशोधन करना होगा। उसके अलावा विदेशी विवाह अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर है, इसमें भी जो है संशोधन करना होगा। तो आप देख सकते हैं ये छह जो अलग-अलग कानून है उसमें भी परिवर्तन लाना पड़ेगा, उसमें भी चेंज करना पड़ेगा। और सरकार ने अभी जो नया एक तरह से है वो यहाँ पे जो लोकसभा में अभी जिनका नाम जो रखा गया है वो है बाल विवाह निषेध संशोधन विधेयक 2021, यानी इसलिए लेके 2021 यानी अब जो है यानी 2021 में तैयार करके इसको जो है प्रस्ताव इसका दिया जाएगा। अब इसमें ये जो टॉपिक अगर आप देख रहे हैं बाल विवाह अधिनियम, भारतीय ईसाई विवाह अधिनियम, हम इसके बारे में इसके क्या कानून है वो भी आपको जरूर बताएंगे, आगे आपको देखने को मिलेंगे। और अगर इससे संबंधित आप जानना चाहते हैं तो आप हमें comment जरूर करें, ताकि जल्द से जल्द जो है उससे संबंधित जो टॉपिक है उस पर वीडियो लाने का प्रयास करेंगे। या मुस्लिम पर्सनल लॉ का क्या कानून है, विशेष विवाह अधिनियम क्या होता है, हिंदू विवाह अधिनियम में क्या-क्या नियम है, ताकि जो नियम है वो आप जरूर जान लें। उसके बाद विदेशी विवाह अधिनियम जो है वो क्या है, क्या प्रक्रिया होता है, कैसे होता है, ये कानून क्यों लाया गया, मतलब हर कानून का अपना एक महत्व है और हर लाने का भी एक रीजन है, तो क्यों लाया गया, ये सारे कुछ बताने का हम प्रयास करेंगे। अगर आपका कुछ राय है तो आप जरूर इससे संबंधित, इस कानून से संबंधित अगर आपका कुछ विचार है तो जरूर आप comment करेंगे। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के।